गुड मॉर्निंग, क्लास सेकेंड, एक्टिव इंग्लिश लिटरेचर रिडर बुक आपकी, आज हम चैप्टर 11 रीट करेंगे, देखिए आप, चैप्टर 11, गुड मॉर्निंग, गुड नाइट, हम जब मॉर्निंग में उड़ते हैं, तो क्या बोलते हैं, गुड मॉर्निं अर्ली वन मॉर्निंग, बिफोर दी सन केम अप, आउल वाज इस्टिल एवाउक, रॉबिन जो है, रॉबिन एक बर्ड है, उसने क्या किया, हर नैस्ट, उसके नैस्ट से, अर्ली वन मॉर्निंग, एक सुबह वो जल्दी ही बाहर, आउट याने बाहर निकल कर आ गया, रॉ रॉबिन उसके नैस्ट से, एक सुबह जल्दी ही बाहर निकल कर आ गये, बिफोर दी सन केम अप, इसके पहले कि जो सन था, वो केम अप, उपर आता, बाहर आता, यानि कि सुरेदे होता, उसके पहले ही, जो रॉबिन है, वो उसके नैस्ट से बाहर आ गई है, आल वाज इस जग भी क्या कर रहा है जग रहा है आवा केने जग रहा है आपको पता है ना आउल नाइट में रात में जगता है इसलिए आउल जो है वो अभी भी जग रहा है क्योंकि अभी तक सूर्य देव नहीं हुआ है I love the sunrise sang Robin रोबिन ने क्या कहा कि मुझे sunrise सूर्य दे जब सूर्य उगता है वो मुझे बहुत पसंद है I love the sunrise में sunrise को बहुत पसंद करता हूं I love the sunset hooted owl अब आउल ने क्या कहा लेकिन मैं I love the sunset में सूर्य आस्त को पसंद करता हूं मुझे जब सूर्य अस्त होता है तब बहुत अच्छा लगता है hooted owl आउल ने उसकी sound में hoot किया hooting करी He yarned and fluffed his feathers उसने क्या करा He yarned उसने जमहाई ली and fluffed his feathers उसके पंकों को क्या करा फड़ फड़ाया Robin stretched her wings Robin ने भी her wings यानि कि उसके पंक फैलाए I love the blue sky she said उसने क्या कहा कि मुझे blue sky पसंद है मुझे कैसा sky पसंद है मुझे blue sky पसंद है next पे number 49 पे आ जाईए देखिए A black sky full of stars is better said owl आउल ने क्या कहा कि एक black sky full of stars जिसमें stars भरे हुए हो is better said owl वो ज़्यादा अच्छा है किस से blue sky से रात में sky कैसा हो जाता है black हो जाता है तो उसने क्या कहा owl ने कि full of stars black sky ज्यादा अच्छा है next I love the sun said Robin Robin ने क्या कहा कि I love the sun मुझे सूरे बहुत पसंद है owl said the moon is better अब owl क्या के रहा है कि लेकिन moon is better moon ज्यादा अच्छा है just give the sun a chance चिर्प रॉबिन अब रॉबिन क्या के रही है कि जो sun है उसको एक chance दो उसको एक मतलब उसको आने दो चिर्प रॉबिन रॉबिन ने क्या करा चहकते वे कहा we will sorry well I will try sad owl अच्छा I will try मैं कोशिश करूँगा sad owl आवल ने कहा he blinked his tired eyes और फिर उसके बाद उसने क्या कहा his tired eyes उसकी ठकी हुई आखे है क्योंकि वो सारी राद जाबता है इसलिए उसने क्या करा उसकी जो ठकी हुई आखे थी वो blinked याने moon ली बंद कर ली उसने उसकी ठकी हुई आखे बंद कर ली अब camdy sun अब camdy sun अब सूरे भी उपर आ गया था isn't it amazing क्या यह आश्चरे जनक नहीं है ask robin robin ने कहा जी जी sad owl आवल क्या करा है जी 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 उसने उसके sound में इस तरह से जी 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 करके बोला ठीक है next class में हम इसकी exercise करेंगे आपको यहां तक इसको read करना है thank you